जय हिंद दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। देखिए दोस्तों, आप लोगों को पता है कि अभी RPF में बहुत ही अच्छी बहाली आ रही है। लगभग 9 से दस हजार पदों के लिए दोस्तों RPF का भर्ती आ रहा है कांस्टेबल और एसआई के लिए। तो आज के इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि RPF में हाइट और चेस्ट और रनिंग ये सब कितना कितना होता है, साथ ही साथ इसका सिलेबस क्या रहता है, उम्र सीमा क्या रहता है, कौन कौन इसको अप्लाई कर पाएंगे, क्वालिफिकेशन क्या मांगता है, तो सारा ए टू जेड आपको जानकारी देंगे दोस्तों। आप लोग वीडियो को कंटिन्यू लास्ट तक देखिएगा। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए अनुमानित यदि संख्या की बात करेंगे तो लगभग 9000 प्लस माइनस आपका वैकेंसी रहने वाला है। इस पे कांस्टेबल का भी भर्ती होगा जिसपे केवल टेंथ पास मांगा जाएगा। इसके बाद दोस्तों इस पे एसआई के लिए भी भर्ती रहेगी जिस पे ग्रेजुएशन मांगेगा। ठीक है, तो दो तरह का वैकेंसी मिला करके टोटल लगभग 9000 सीट आने की संभावना है। और इसके बारे में कई बार पेपर, न्यूज़पेपर, आर्टिकल, ट्वीट में भी आ चुका है और आप लोगों को पहले भी हम बताएं। अब बात करेंगे योग्यता दोस्तों, इस पे क्या मांगेगा। तो देखिए टेंथ पास कांस्टेबल पोस्ट के लिए, यानी जो सिपाही वाला पद है उस पे टेंथ पास मांगेगा और डिग्री मांगेगा किस पे, एसआई पोस्ट के लिए, यानी सब इंस्पेक्टर RPF में यदि आप बनिएगा तो उस पे आपका डिग्री होना चाहिए, यानी किसी भी सब्जेक्ट में ग्रेजुएशन होना चाहिए। और यदि आप कांस्टेबल के भरिएगा तो केवल टेंथ पास मांगेगा। समझ में आ गया। अब बात करेंगे उम्र सीमा, एज लिमिट क्या होना चाहिए। तो देखिए कांस्टेबल वाला पोस्ट के लिए 18 से 25 साल दोस्तों एज लिमिट मांगता है और एसआई वाला पोस्ट के लिए 20 से 25 साल एज लिमिट आपका मांगता है। बाकी यदि आप ओबीसी कैंडिडेट हैं तो आपको 3 साल का छूट दे देगा और यदि आप एससी एसटी से बिलोंग करते हैं तो आपको 5 साल का छूट एज में मिल जाएगा। समझ में आ गया। और एज किस दिन से काउंट किया जाएगा दोस्तों ये पता चलेगा विज्ञापन के आने के बाद। यहां तक क्लियर है। चलिए अब बात करेंगे दोस्तों यहां पर रिलैक्सेशन, ये तो हम पहले समझा दिए, ओबीसी 3 साल, एससी एसटी 5 साल मिलेगा। ध्यान दीजिए। अब हम लोग मेनली बात करेंगे फिजिकल टेस्ट के बारे में कि इसका शारीरिक परीक्षण जो होगा उस पर क्या क्या मांगेगा। उससे पहले दोस्तों आप लोग सिलेबस समझ लीजिए कि एग्जाम का सिलेबस क्या रहने वाला है। देखिए 120 क्वेश्चन दोस्तों आएगा, 120 मार्क्स, 120 क्वेश्चन, 120 मार्क्स, 90 मिनट का आपको टाइम देगा, यानी 1 घंटा 30 मिनट, और वन बाई थर्ड का आपका नेगेटिव मार्किंग रहता है। ठीक है, यानी 1/3 का माइनस मार्किंग इस पे होता है। क्वेश्चन कहां कहां से पूछता है दोस्तों ध्यान से देखिए। रीजनिंग रहेगा 35 क्वेश्चन, मैथ रहेगा 35 क्वेश्चन और जीके जीएस रहेगा 50 क्वेश्चन। देखिए दोस्तों जीके जीएस में ज्यादा फोकस करने का जरूरत है क्योंकि जीके जीएस का वेटेज जो है वो बहुत ज्यादा है। 50 क्वेश्चन अकेले जीके जीएस से आ रहा है दोस्तों, और मैथ 35, रीजनिंग 35, तो 35 35 70, 70 और 50, 120 क्वेश्चन, 120 नंबर।
तीन ठो गलत कर दीजिएगा तो एक नंबर आपका कट जाएगा, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग वन बाय थर्ड का इस पे रहता है। तो ये दोस्तों सिलेबस, सिलेबस आप लोग समझ गए।
देखिए दोस्तों, आप लोग हमेशा पूछते हैं कि सर कंपटीशन की तैयारी के लिए मैथ का कौन सा बुक पढ़े, तो इसके लिए दोस्तों आप लोगों को एसके यानी श्री कृष्ण पब्लिकेशन का बुक ले लेना है। इस पे क्या है कि अंक गणित और एडवांस दोनों इस पे दिया गया है, जो कि मैथ का शॉर्टकट ट्रिक का यूज किया गया है इस पे बहुत ज्यादा, ठीक है, जो कि आपका एसएससी, रेलवे और अन्य कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए बेस्ट होगा। और इस बुक की खासियत क्या है दोस्तों कि इस पे तैंतीस से ज्यादा आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ अभी तक का एसएससी, रेलवे में और पुलिस में जितना भी तरह का कॉम्पिटेटिव एग्जाम में प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर है उसका शॉर्टकट ट्रिक से आपको इस पे आंसर भी देखने को मिलेगा कि कैसा क्वेश्चन आया था, उसको शॉर्टकट ट्रिक से आप कैसे बना पाइएगा। तो इस बुक की बहुत सारी खास बातें हैं दोस्तों, ठीक है, और इस पे गलती होने की कोई संभावना नहीं है, काफी अच्छा कलेक्शन इस पे मिल जाएगा। और ये बुक जो दोस्तों इंग्लिश मीडियम वाले विद्यार्थियों के लिए भी उपलब्ध है, आप देख सकते हैं स्क्रीन में। तो आप इसको नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां से भी आप इसको खरीद सकते हैं, या फिर आप इसको नजदीकी किताब दुकान में जाकर के मार्केट से भी ले सकते हैं।
अब बात करेंगे दोस्तों इसमें फिजिकल योग्यता क्या होना चाहिए। देखिए यानी ऊंचाई कितना होना चाहिए, छाती कितना होना चाहिए, समझ लीजिए। इधर है दोस्तों मेल और इधर है फीमेल, पुरुष और महिला। ध्यान दीजिए, हाइट की बात करेंगे यानी ऊंचाई कितना चाहिए, तो सभी पुरुषों के लिए 165 सेंटीमीटर दोस्तों आप लोगों का ऊंचाई मांगेगा। और महिलाओं की बात करेंगे तो 157 सेंटीमीटर, एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर महिलाओं का ऊंचाई होना चाहिए। छाती की बात करेंगे तो 80 से 85 सेंटीमीटर आपका छाती होना चाहिए, महिलाओं का इस पे कोई रिक्वायरमेंट नहीं होता है, ठीक है। रनिंग का बात करेंगे कितना दौड़ना पड़ेगा, तो देखिए 1600 मीटर पुरुषों को यानी लड़कों को 1600 मीटर पौने छह मिनट में, पांच मिनट पैंतालीस सेकंड में 1600 मीटर आपको दौड़ना पड़ेगा, ठीक है। और सभी लड़कियों को 800 मीटर तीन मिनट चालीस सेकंड में दौड़ना होगा। समझ में आ गया। इसके बाद हाई जंप इस पे होगा, इसके बाद होगा लॉन्ग जंप। हाई जंप की बात करेंगे यानी ऊंची कूद, ऊंची कूद कितना होता है, चार फीट आपको ऊंचा कूदना होगा और तीन फीट महिलाओं का, पुरुषों का चार, महिलाओं का तीन फीट ऊंचा वाला जो छलांग है वो लगाना होगा। लॉन्ग जंप की बात करेंगे यानी लंबी कूद, ठीक है, लंबी कूद कितना है, चौदह फीट पुरुषों का, नौ फीट महिलाओं का। ये दोस्तों है फिजिकल का क्राइटेरिया। तो दोस्तों लगभग 9000 के आसपास दोस्तों वैकेंसी निकलने वाली है और ये अकेला वैकेंसी नहीं आएगा, ठीक है। रेलवे ग्रुप डी का आएगा, एनटीपीसी का आएगा और रेलवे टीटी का आएगा, रेलवे एएलपी टेक्नीशियन का भर्ती आएगा। लेकिन ये भर्ती दोस्तों आप लोगों को हो सकता है शुरू शुरू में ही देखने को मिल जाए। अब विद्यार्थी यहाँ पर सवाल खड़ा करते हैं कि सर ये अप्लाई कब से होगा। लगभग यूट्यूब चैनल पर जो भी बड़े बड़े यूट्यूब चैनल्स है, जो एजुकेशनल चैनल्स है, आप लोगों को इसके बारे में देखने को मिला होगा, ठीक है। हम तो खैर बाद में वीडियो बना रहे हैं, खैर कोई दिक्कत नहीं, आप लोगों को भी हम जानकारी देते रहेंगे। तो ये दोस्तों वैकेंसी आ रही है, आप लोग तैयार रहिए। और रेलवे में ये अकेला वैकेंसी नहीं है, इसके अलावा और भी वैकेंसी आने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर तो वैकेंसी के बारे में आपने जान लिया, अब बात करेंगे इसका अप्लाई कब से होगा। तो ध्यान से सुनिए, जनवरी फरवरी में दोस्तों आप लोगों को रेलवे का बहुत सारा वैकेंसी देखने को मिलेगा, जिसमें से एक रहेगा रेलवे RPF कांस्टेबल और एसआई। तो ये जनवरी फरवरी में दोस्तों वैकेंसी आएगा। आप अभी से इसका तैयारी शुरू कर दीजिए, किताब वगैरह ले लीजिए, एक अच्छा सा मॉक टेस्ट पकड़ लीजिए और अपनी तैयारी में लग जाइए, ठीक है। और सभी विद्यार्थियों को शेयर कीजिए इस वीडियो को, ताकि सभी को पता चल सके कि रेलवे की भर्ती आ रही है और सभी विद्यार्थी इसकी तैयारी में जुट जाएं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आगे दोस्तों रेलवे से संबंधित जो भी अपडेट आएगा हम अपने चैनल पर डालते रहेंगे, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए धन्यवाद।